bjp और सपा की नहीं, बात है लोकतंत्र की, चुनाव आयोग की पारदर्शिता, निष्पक्षता और पवित्रता की। स्वाभाविक रूप से जो 2022 का विधानसभा चुनाव हुआ, बैलेट पेपर वोटिंग में samajwadi party 304 पर जीती, जबकि भाजपा मात्र 99 पर। लेकिन evm की गिनती में भाजपा कैसे जीती, ये अपने आप में एक सवाल छोड़ जाती है कि 304 सीट पर जीतने वाली samajwadi party पीछे हो गई, 99 पर जीतने वाली बैलेट पेपर वोटिंग में भाजपा आगे हो गई। इसका मतलब है कि कहीं न कहीं कोई बड़ा खेल हुआ है, इसलिए इस पर सभी जो भी हमारे मीडिया के लोग हैं या अन्य विद्वत समाज के लोग हैं, राजनीतिक पार्टियां हैं, उनको विश्लेषण करना चाहिए कि हम और अच्छी पारदर्शी तरीके से कैसे चुनावी प्रक्रिया को सशक्त कर सकते हैं, लोकतंत्र में जो जनता का आस्था है उसको हम कैसे अक्षुण्ण बनाए रख सकते हैं। इसलिए वो अपने आप में एक सवाल है जिसका जवाब जनता चाहती है और इस पर विचार करने की आवश्यकता है। इसको हम हवा में नहीं कह रहे हैं, बहुत सोच समझ के कह रहे हैं कि इतना उलट निर्णय कभी नहीं हो सकता है। 19-20 का अंतर तो होता है, जीत और हार भी होती है। हम जीत को भी स्वीकार करते हैं, हार को भी गले लगाते हैं। यही लोकतंत्र की मर्यादा है और यही लोकतंत्र है। माननीय न्यायालय में जाने के लिए सही प्रमाण होने चाहिए, तथ्य होने चाहिए। हमने विचार मंथन के लिए इसीलिए कहा है कि उस तह तक हमें जाने की आवश्यकता है जिससे आज सवाल उठ रहा है और उंगली उठ रही है, और यही विचारणीय विषय है, इसीलिए सबको विचार करने की आवश्यकता है। रही बात आवश्यकता अनुसार यदि प्रमाण और तथ्य मिल जाते हैं तो लोग न्यायालय भी जाएंगे। खेल तो कहीं भी हो सकता है। खेल के लिए न पश्चिम बटा है, न पूरब बटा है, न दक्षिण बटा, न उत्तर बटा है। और जो भी टेक्नोलॉजी है, हम जितना उससे पॉजिटिव रिस्पांस ले सकते हैं उतना नेगेटिव रिस्पांस भी दे सकते हैं। हर चीज़ का जितना सदुपयोग हम कर सकते हैं उतना हम दुरुपयोग की भी संभावनाएं रहती हैं। अभी कल ही एक वैज्ञानिक ने आ, वोट ट्रांसफर कैसे किया जाता है इसको वायरल करके दिखाया भी, बताया भी। भारतीय जनता पार्टी पिछले छह महीने से कह रही थी कि हम दो सौ तिहत्तर सीट लाएंगे। अंतिम मतदान हुआ सात मार्च को। सात मार्च को मतदान के ठीक बाद से सारे मीडिया एक स्वर से बोल रहे थे दो हज़ार बहत्तर प्लस, दो हज़ार सत्तर प्लस, एक ही भाषा सबकी निकल रही थी। छह महीने पहले से दो सौ तिहत्तर का आंकड़ा आ रहा था। अंतिम में परिणाम भी वही आया। तो क्या ये तीनों में तालमेल नहीं है? इसलिए अपनी गलती को जस्टिफाइड करने के लिए ये हिडन एजेंडे के रूप में इसका प्रयोग हुआ। स्वाभाविक रूप से कोई टेक्नोलॉजी का दुरुपयोग समग्र रूप से नहीं करता, आंशिक रूप से करता है। कहीं जिला चिन्हित करता है, कहीं व्यक्ति चिन्हित करता है। हर जिले में अगर कर लेगा तो, तो खुलासा हो जाएगा, जाहिर में उसकी हंसाई हो जाएगी। इसलिए वो चिन्हित करता है किन जिलों में हमको खेल खेलना है, कहाँ नहीं खेलना है। और अभी एक वैज्ञानिक ने जो कल बताया है तो स्वाभाविक रूप से उसने करके प्रैक्टिकल दिखाया, वीडियो वायरल किया और उसमें एक जज और एक प्रोफेसर एक पत्रकार के सामने किया, तो स्वाभाविक रूप से उसने भी अप्रत्यक्ष रूप से कहीं ना कहीं दुरुपयोग की पुष्टि तो की। चुनाव में हार और जीत लगी रहती है। हार और जीत दोनों लोकतंत्र के दो पहलू हैं। जो जीतता है वही हारता है, जो हारता है वही कभी जीतता है। इसलिए हार और जीत को मैं सामान्य रूप से लेता हूं। मेरी बयालीस साल की संघर्ष की राजनीति, उतार चढ़ाव भी देखे हैं, हार और जीत भी देखे हैं। विपक्ष में भी भूमिका अदा किया हूं, सत्ता पक्ष में भी अदा किया हूं। इसलिए हमारे लिए कोई नई बात नहीं। और इसीलिए परिणाम आने के बाद मैंने सभी जीतने वालों को बधाई दिया और अपनी हार को स्वीकार भी किया, क्योंकि पहले जीत और हार का परिणाम आता है। हम लोकतंत्र में आस्था रखते हैं, इसलिए जीतने वाले को बधाई और हार को स्वीकार करना मेरा नैतिक धर्म है, किया मैंने। लेकिन कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं जो कहीं ना कहीं लोगों में एक सवाल बनके घूमते रहते हैं। और यही सवाल यहां पर भी है कि बैलेट पेपर वोटिंग में 304 पर samajwadi party आगे, तो।